नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel tech tricks for you में। अगर आप भी अपनी gallery से कुछ चुनिंदा फ़ोटो या videos को hide करना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले अपने फ़ोन की gallery के अंदर जाना होगा। यहाँ से मैं अपने फ़ोन की gallery को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे जिस किसी भी फ़ोटो को मैं hide करना चाहता हूँ या वीडियो को मैं hide करना चाहता हूँ तो नॉर्मली हमें उसको सेलेक्ट करना होगा। और सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिखेगा ऐड टू एल्बम का। ये देखिए, ये ऐड टू एल्बम का एक ऑप्शन आएगा। हमें नॉर्मली इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे हमें दो ऑप्शन दिखेंगे, एक क्रिएट एन एल्बम और दूसरा प्राइवेट एल्बम। आप चाहें तो प्राइवेट एल्बम के अंदर भी डायरेक्टली इसको hide कर सकते हैं, बट उस केस में आपको अपनी फ़ोटोज़ वगैरह को सिंक्रोनाइज़ करना होगा। तो जब ये सिंक्रोनाइज होगी तो क्लाउड में जाके सेव होंगी। अगर आप नहीं चाहते हैं क्लाउड में जाके सेव करना, डायरेक्टली hide करना चाहते हैं, अपने फ़ोन के अंदर ही इसको रखना चाहते हैं, तो आपको इस केस में क्रिएट एन एल्बम का ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे मैंने क्रिएट एन एल्बम के ऑप्शन पे क्लिक किया और यहाँ पे आपको एक फोल्डर का नाम देना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए मैं एक फोल्डर का नाम P2 दे देता हूँ और इसको ओके कर देता हूँ। ऑलरेडी मेरे पास ये P2 है तो मैं इसको P3 कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, मूव का और कॉपी का। आपको मूव कर देना है, इसे कॉपी नहीं करना है, क्योंकि कॉपी करेंगे तो आपकी एक फाइल मेन फोल्डर में रहेगी और दूसरी फाइल इस फोल्डर में आ जाएगी। तो हमें इसको मूव करना है। जैसे ही आप मूव करेंगे और आप अपने एल्बम में जाएंगे, आप देखेंगे यहाँ पे P3 नाम का एक फोल्डर आपको मिल जाएगा। हमें सिंपली इसमें क्लिक करके रखना है। जैसे आप अपना थंब इसके ऊपर रखेंगे और होल्ड करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। और नीचे आप देखिए यहाँ पे आपको hide का ऑप्शन दिख रहा है। हमें सिंपली hide के ऑप्शन में क्लिक करना है और ओके कर देना है। देखिए आपका ये जो फोल्डर था ये यहाँ से hide हो चुका है। आपकी फ़ोटो भी या वीडियो जो भी आपने hide की थी वो भी यहाँ से आपकी हट चुकी है। अब इससे पहले कि मैं इसको रिकवर करने के बारे में बताऊं, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को भी मेरे सब्सक्राइब कर दीजिए। अब चलते हैं इसको रिकवर करने की तरफ। तो उसके लिए हमें क्या करना है, एल्बम के ही ऑप्शन में आप देखेंगे ऊपर की तरफ आपको थ्री डॉट्स दिखेंगे। आप ये देखिए यहाँ पे आपको ये थ्री डॉट्स दिख रहे हैं। हमें सिंपली इन डॉट्स के ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग्स में चला जाना है। सेटिंग्स में आप नीचे करेंगे तो आपको व्यू हिडन एल्बम का एक ऑप्शन दिखेगा। हमें सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है और देखिए यहाँ पे हमारे पास ये P3 फोल्डर आ गया जिसको मैंने hide किया हुआ था। ये वो फोल्डर है जिसको मैंने hide किया हुआ था। तो आप चाहें तो यहाँ से क्लिक करके भी उस फ़ोटोज़ में या वीडियोज़ में विज़िट कर सकते हैं। और अगर आप इसको दोबारा अनहाइड करना चाहते हैं तो सिंपली हमें अनहाइड बटन पे क्लिक करना होगा और वीडियो यहाँ से फिर से आपके उसी फोल्डर में पहुँच जाएंगे जहाँ से आपने इसको hide किया था। अब यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ। देखिए यहाँ से हट गया है। बैक जाइए, एक बार फिर से बैक जाएंगे और देखिए आप यहाँ पे आपको पी थ्री फोल्डर देखने को मिल जाएगा जिसको मैंने hide किया हुआ था। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।